बैंक एक्स में तीन नकाब चोर घोसाते हैं उनमें से एक गार्ट को मारके बेहोश कर देता है और उसके बाद सीधा कैश काउंटर पे चला जाता है चलो जल्दी जल्दी सब कैश निकालो दूसरा सबको हाथ उफर करने बोलता है और बंदूक लेके खड़ा हो जाता है और तीसरा सीला मैनेजर के केबिन में जाता है तब ही अंदर से दो गोलिया चलने की आवाज आती है तीसरा चोर बहार आता है और बाकी चोरों से कहता है भागो यहां से भागो मैनेजर मर गया है भागो यहां से और तीनो चोर वहां से भाग जाता है डेटेक्टिव मेहूल प वहां रुख गय थे और एक चोर मैनेजर के केविन में घुज गया था फिर वहां से दो गोलिया चलने की आवाज आई और फिर तीनों चोर भाग गये मेहुल अंदर जाके देखता है तो मैनेजर की डेथ हो जाती है और लौकर खुला रहता है और सारे पैसे गायब होते है मे निशानों में कुछ गरबर है क्या गरबर है क्या आप सोच सकते हैं दिवार पे जो गोलियों के निशान है वो अलग-अलग साइस के है ऐसा कैसे पॉसिबल है मतलब हो सकता है अंदर दो लोग हो मेहुल देखता है कि केविन में आने के दो रास्ते है तो हो सकता है चोर एक जोरों को वापस देखके बता सकते हैं घ्याकलू होगा गार्ड बताता है कि उसमें से एक चोर ने जोकर फेस लगाया हुआ था और उसमें एक स्टीकर लड़क रहा था जिस पे लिखा था जेके कॉस्टुम्स मेहुल तुरंद बैंक को सील कर देता है अब ना किसी को बैंक से बाहर जाने की पर्मिशन थी ना किसी को अंदर आने की मेहुल तुरंद येके कॉस्टुम्स पहुँच जाता है वहां के उनर से उस जोकर फेस के बारे में पूछता है तो उनर बताता है कि हाँ एक आदमी कल जो करफिस लेके गया था और वो अपना wallet भी यहीं भूल गया है मेहुल wallet खोल के देखता है तो उसमें उसे एक receipt और थोड़ा cash मिलता है क्या आप receipt को देखके बता सकते है इससे मेहुल को और क्या clue मिल चकते है रिसिप्ट एक कैफे की है शायद मेहुल को कैफे से उस आदमी के बारे में और इन्फरमेशन मिल जाए मेहुल तुरंट उस कैफे में पहुच जाता है और उस रिसिप्ट को दिखा के पोचता है क्या पता चल चकता है ये रिसिप्ट किसके नाम की है तो उनर देखते से बोलता है हाँ ये तो संधीप सर की है special extra sugar coffee वही पीते है वो अभी अभी आये है उस table पे बैठे हुए है तबी संधीप का ध्यान मेहुल पे जाता है वो देखके डर जाता है और वहाँ से भागने की कोशिश करता है लेकिन मेहुल उसे पकड़ लेता है संधीप मेहुल को बताता है कि बैंक लूटने वो तीन लोग गए थे लेकिन उन्होंने बैंक नहीं लूटा और बिना पैसे लिए ही भाग गए किसीने मैनेजर को गोली मार दीती इसलिए वो घबरा गए थे तो मेहुल कहता है पर तुम में से ही किसीने मैनेजर को गोली मारी है ना नहीं नहीं हमने नहीं मारी है पर संधीप बताता है कि अंदर जाके उसने मैनेजर को बंदूग दिखा के डराने की कोशिश की और लोकर की चाभी मांगी लेकिन लोकर तो पहले से खुला था और पैसे भी गायब थे मैंने मैनेजर से पैसे के बारे में पूछा और डराने के लिए एक गोली दिवार पे चला जी तभी मुझे एक और गोली की आवज आई और वो मैनेजर को लगी और वो मर गया मैं घबरा गया और वहाँ से भाग निकला मैंने खून नहीं किया है और चोरी भी नहीं की है मतलब तुम जब अंदर गए तो लॉकर पहले से खुड़ा हुआ था और पैसे गायब थे और मैनेजर भी अंदर था तो उसने शोर क्यों नहीं मचाया और गार्ड को क्यों नहीं बुलाया मेहुल वापस बैंग जाता है और लॉकर की चाबी पे फिंगर प्रिंट्स लेखता है तो वो मैनेजर के ही रहते है मतलब पैसे मैनेजर नहीं निकालके दूसरा अदमी को दिये है लेकिन अगर दूसरा अदमी चोरी के लिए आया था तो मैनेजर ने शोर क्यों नहीं मचाया मेहुल पूर इस्टोरी समझ जाता है अंदर क्या हुआ अब यह आप पॉस किजिए और सोचे अंदर क्या हुआ होगा तो चलिए अब देखते हैं अंदर क्या हुआ था वो दूसरा अदमी इस कबट के पीछे छुपा हुआ था जब चोर ने गोली चलाई तब इसने भी कबट के पीछे से गोली चलाई चोर की गोली तो दिवार पे लगी लेकिन इसकी गोली मैनेजर को लग गई जिससे वो मर गया दूसरा अद्मी अभी भी बैंक में ही है और वो बैंक का वरकर है क्योंकि दूसरे दरवाजे से बैंक के employee लोगी आते जाते थे मेहुल केविन से बाहार आता है और बैंक के सारे करमचायों को देखता है और उसे तीन लोगों पर शक्त जाता है क्या आप इन तीनों को देखके बता सकते हैं? तीनों में से वो दूसरा अब भी कौन हो सकता है? सोचे और मुझे आपका अंसर कमेंट करके बताईए ये आदमी मैनेजर के केबिन में था इसके शर्ट पे देखिए वाल का कलर लगा हुआ है और ये वाल वही है जो मैनेजर के रूम की है और ये कलर की वाल वो कबड के पीछे वाल है और जब चोर अंदर घुसे थे और हाथ उपर करने बोले थे तब ये आदमीवान नहीं था मेहुल उसे पकड़ लेता है तो वो बताता है कि मैं मैंनेजर को कंधे पे गोली मारने वाला था जिस पे कोई मैंनेजर पे शकना करे हम दोनों मिले हुए थे चोरी में लेकिन तभी चोर ने गोली चला दी और मैंनेजर घबरा गया और हेल गया उससे मेरा निशाना चुक गया और वो मर गया तुम्हारे प्लान की वज़े से मैनेजर की देत हो गई, लेकिन चोरी का पैसा कहा है। सर प्लाइन के हिसाब से मुझे मैनेजर के कंधे पे मार के चोरी करके बैंक से भागना था और फिर पीछे वाली खिड़की से वापस आ जाना था पैसो का बैक वहीं पीछे वाली खिड़की पे छोड़ देना था लेकिन मैनेजर मर गया तो मैं घबरा गया मैंने पैसे यहीं मतलब वो तीसरा आदमी आसे पैसे लेके भाग गया है यहां तो गारी के चक्कों के निशान दिख रहे है मिहुल गारी के निशान को फॉलो करता है तो वो उस कार तक पहुँच जाता है और उसे पकड़ लेता है वो आदमी कार से बहार आता है तुम भाग क्यों रहे थे, सर सर मैं डर गया था, मैं पैसे लेने के लिए पीछे वाली खिड़की के पास गया था, लेकिन वहाँ पैसे नहीं थे, और मैंनेजर की देथ हो गई थी, तो मैं घबरा गया और वहाँ से भाग गया, क्या, पैसे तुम्हारे पास भी नहीं है, त या आप सोच सकते हैं वो कौन है पूरी स्टोरी को ध्यान से समझेए सारे क्लूस को ध्यान से देखिए सोचे और मुझे आपका अंसर कमेंट करके बताईए कि चौथा पात्तर कौन है जिसने पैसे उठाए है मेहुल तुरंट बैंक वापस जाता है और सेक्योरिटी गाड को पकर लेता है पहला चोर आते से उसे डंडा मार के बेहोश कर दिया था तो उसका टैक पे ध्यान कैसे गया मतलब वो नाटक कर रहा था क्योंकि अगर वो बेहोश था तो मेहुल के आते ही वो होश में भी कैसे आ गया मतलब चोरों के भागते से वो होश में आ गया तीसरा उसके शूज में वही मिट्टी लगी है जो पीछे वाली खिड़की के पास है मतलब वो वहाँ जाके आया है मेहुल उसे चोड को मैनेजर के दोस्त को और खूनी सब को पकड़ लेता है और जेल में डाल देता है डिटेक्टिव मेहुल रॉक्स इसी बात पे जल्दी से वीडियो को लाइक कर दे